1978 में रिलीज्ड फिल्म डॉन एक ब्लॉकबस्टर फिल्म थी, एक ऐसी फुल्ली मसाला फिल्म जिसमें थ्रिल और एक्शन का भरपूर डोज देखने को मिला था। फिल्म में Amitabh Bachchan के डबल रोल का फॉर्मूला काम कर गया और पहली बार Amitabh Bachchan को लोगों ने नेगेटिव भूमिका में भी देखा। फिल्म में एक डॉन Amitabh Bachchan था जो बहुत ही क्रूर था, वहीं दूसरा एक सड़कों पर तमाशा दिखाने वाला। खैर, फिल्म के बारे में तो आप सब कुछ जानते ही होंगे। इस फिल्म में Amitabh Bachchan के अलावा जितने भी कैरेक्टर आर्टिस्ट थे उन्हें भी लोग भूल नहीं पाए। वो चाहे जसजीत हो, वरदान हो, शाकाल हो, मैक, मुन्नी या फिर दीपू हो। इस फिल्म में कई सारे अलग-अलग एक्शन सीन्स थे जिसके लिए कई सारे स्टंट्समैन को हायर किया गया था। नॉर्मली एक मेल एक्टर के लिए एक मेल स्टंटमैन का ही इस्तेमाल किया जाता है, उसी प्रकार से एक फीमेल एक्ट्रेस के लिए फीमेल स्टंटमैन का इस्तेमाल की जाती है। लेकिन इस फिल्म में ऐसा नहीं हुआ था। प्राण के कुछ सीन्स को करने के लिए एक लेडी स्टंट वुमेन को बुलाया गया और क्योंकि ये शॉट दूर से लेना था और उस लेडी स्टंटमैन ने प्राण जैसा पूरा गेटअप किया हुआ था, तो ये पहचान पाना मुश्किल था कि वो मर्द है या औरत। इसी प्रकार से जीनत अमान के कुछ कलाबाजी खाने वाले सीन्स थे। शायद आपको याद हो जब Amitabh Bachchan डीएसपी डिसिल्वा की बिल्डिंग पर रस्सी से चढ़ते हैं तो चढ़ने से पहले ही जीनत अमान उसकी रस्सी काट देती है, जिससे वो पानी में गिर जाते हैं। वहां दोनों के बीच हाथापाई होती है और इस सीन में जीनत कई जगह कलाबाजियां खा के वहां से भागने की कोशिश करती है। दरअसल इस सीन में कलाबाजी खाने वाली स्टंटमैन नहीं बल्कि कलाबाजी खाने वाला मेल स्टंटमैन था, जिसका गेटअप हूबहू जीनत अमान जैसा किया गया था। इसी तरह की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।